साथियों, जब हम त्योहार की बात करते हैं, तैयारी करते हैं, तो सबसे पहले मन में यही आता है कि बाजार कब जाना है, क्या-क्या खरीदारी करनी है, खास कर बच्चों में तो इसका विशेश उत्सा रहता है, कि इस बार त्योहार पर नया क्या मिलने वाला है, त्योहारो कि ये उमंग और बाजार की चमक एक दूसरे से जुड़ी हुई है लेकिन इस बार जब आप खरीदारी करने जाएं तो वोकल्फ और लोकल का अपना संकल्प अवश्य याद रखें बाजार से सामान खरिदते समय हमें स्थानिय उत्पादों को प्रात्फिक्ता देनी है साथ साथियों त्योहारों के इस हरसोलास के बीच में लोकडाउन के समय को भी याद करना चाहिए है लोकडाउन में हमने समाज के उन साथियों को और करिब से जाना है जिनके बिना हमारा जीवन बहुत ही मुश्किल हो जाता है सफाई कर्मचारी घर में काम करने वाले भाई बहन लोकल सबजी वाले दूद वाले सिकुरिटी गार्ड इन सबका हमारे जीवन में क्या रोल है हमने अब भली भाति मैसूस किया है कठीन समय में ये आपके साथ थे हम सब के साथ थे अब अपने परवों में अपनी खुशियों में भी हमें इनको साथ रखना है मेरा आग्रह है जैसे भी संबव हो इन्हें अपनी खुशियों में जरूर शामिल करिए, परिवार के सदस्य की तरह करिए, फिर आप देखिए आपकी खुशियां कितनी बढ़ जाती हैं साथियों, हमें अपने उन जाबाज सैनिकों को भी आद रखना है, जो इन त्योहारों में भी सीमाओं पर डटे हैं, भारत माता की सेवा और सुरक्षा कर रहे हैं, हमें उनको याद करके ही अपने त्योहार मनाने हैं हमें घर में एक दिया भारत माता के इन वीर बेटे बेटियों के सम्मान में भी जलाना है, मैं अपने वीर जवानों से भी कहना चाहता हूं कि आप बले ही सिमापर है, लेकिन पुरा देश आपके साथ है, आपके लिए कामना कर रहा है, मैं उन परिवारों के त्याग को भी नमन करता हूं, जिनके बेटे बेटियां आज सरहत पर है, हर वो व्यक्ति जो देश से जुड़ी किसने किसी जिम्मेदारी की वज़े से अपने घर पर नहीं है, अपने परिवार से दूर है, मैं रदे से उसका आभार प्रगर करता हूं